हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स मैं सोनम और आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स आज की क्लास में हम बात करेंगे टीचर्स रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से आए हुए सेकेंडरी ग्रेड टीचर्स के लिए न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में फ्रेंड्स। और इसकी एडवर्टाइजमेंट नौ फरवरी को इशू कर दी गई है और इस फार्म को फिल करने की ओपनिंग डेट नौ फरवरी फाइव पी एम से स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट डेट पंद्रह मार्च तक आप इस फार्म को अप्लाई कर पाएंगे फ्रेंड्स। और इसमें जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें फ्रेंड्स, तो जो टोटल वैकेंसी है इसमें सत्रह सौ अड़सठ वैकेंसी है जो कि टेंटेटिव है, इसमें चेंजिंग हो सकती है। जिसमें करंट वैकेंसी है आपके सत्रह सौ उनतीस और उनतालीस वैकेंसी बैकलॉग वाली हैं। बैकलॉग वैकेंसी वो होती हैं जिनका एडवर्टाइजमेंट पहले कभी हो चुका होता है किसी ईयर में, पर किसी वजह से ये फुलफिल नहीं हो पाती हैं सीटें, तो फिर से बाद में उनका एडवर्टाइजमेंट करते हैं फ्रेंड्स। फिर उसी कैटेगरी के द्वारा ये फार्म को फिल किया जाता है, ये सीट उसी कैटेगरी के द्वारा फिर फिल की जाएंगी। और इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ये इसकी नौ फरवरी की जो डेट है आप ये नोटिफिकेशन है और date of commencement of receiving application through online mode only, तो चौदह फरवरी स्टार्ट है। और last date for submission filled तो पंद्रह मार्च तक है। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो कि ओ एम आर बेस्ड होगा फ्रेंड्स, तो ये तेईस जुलाई ओ तेईस जून में होगा और ये भी टेंटेटिव है, यानी कि तेईस जून में आपके चेंजिंग भी हो सकती है, फिक्स नहीं है। और इसमें जो डिटेल की बात करें, कम्युनिटी वाइज वैकेंसी दिया है, तो इसको आप अच्छे से चेक कर लेना डाउनलोड करके आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से। और इसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसके अलावा बात करें तो इसमें जो रिजर्वेशन मिलेगा तो कैटेगरी वाइज इसमें रिजर्वेशन भी मिलेगा। इसमें वर्टिकल रिजर्वेशन और जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है दोनों ही फॉलो किया जाएगा। तो इसमें जो वोमेन कैंडिडेट्स हैं उनको कैटेगरी वाला रिजर्वेशन मिलेगा, पर उसके अलावा जो वोमेन कैंडिडेट्स के लिए रिजर्वेशन हो वो भी मिलेगा फ्रेंड्स। और इसको इसके अलावा बात करें इसमें जो दिया है रिजर्वेशन फॉर, देखिए यहाँ कैटेगरी वाइज दिया है। और क्वालिफिकेशन की बात करें फ्रेंड्स तो सबसे क्वालिफिकेशन में सबसे पहले बात करेंगे आपकी एज लिमिट फ्रेंड्स। तो एज लिमिट आपके फिफ्टी थ्री इयर्स होनी चाहिए जनरल कैटेगरी की, और अदर कैटेगरी की जो S C S T P W D B C हैं तो उनकी फिफ्टी एट ईयर्स होनी चाहिए मैक्सिमम एज लिमिट। और आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होने चाहिए तो आपके हायर सेकेंडरी यानी कि इंटर में आपके फिफ्टी फाइव परसेंट होने चाहिए और टू इयर्स की आपके डिप्लोमा होनी चाहिए। इसके साथ आपके फोर्टी फाइव परसेंटेज भी हैं हायर सेकेंडरी में और टू इयर्स का डिप्लोमा है एलिमेंट्री एजुकेशन में, तो भी फिल कर सकते हैं आप। और फिफ्टी परसेंट के साथ आपने हायर सेकेंडरी किया है और उसके साथ डी एल एड किया है फोर इयर्स का, तो भी आप इस फार्म को फिल कर सकते हैं। ये इसमें आपको बी एड या फिर एम एड या ये सब की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और इसके अलावा यदि ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो तमिलनाडु के टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट को क्वालिफाइड किए हैं पेपर वन की, तो वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इसमें यहाँ इक्विवेलेंस क्वालिफिकेशन भी कुछ दिया है और क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया यहाँ दे रखा है। तो इसमें वही रूल फॉलो होगा ten plus two plus three वाला ओल्ड और जो न्यू है तो वो भी फॉलो हो रहा है। देखिए यहाँ दिया है ten plus two plus four भी फॉलो हो रहा है। और इसके अलावा बात करें इसमें how to apply, तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके आप यहाँ से फिल कर पाएंगे इसके फॉर्म को। और इसमें फ्रेंड्स यहाँ अपलोड डॉक्यूमेंट्स जो भी होंगे, क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट होंगे, कम्युनिटी सर्टिफिकेट होंगे, तो जो जितनी भी रेलिवेंट सर्टिफिकेट होंगे आपको सबको अप्लाई करने के टाइम ज़रूरत पड़ेगी। और आपको इसके अलावा फ्रेंड फ्रेंड्स आपको एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की भी ज़रूरत पड़ेगी। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दिया है तो इसमें आपके टू पार्ट रहेंगे, एक है पार्ट ए और एक रहेगा पार्ट बी। तो जो पार्ट ए है वो आपके लैंग्वेज वाले पेपर होंगे जो आपके तमिलनाडु लैंग्वेज वाले होंगे। तो इसमें फ्रेंड्स आपके जो लैंग्वेज वाले पेपर होंगे इसकी एलिजिबिलिटी टेस्ट को क्वालिफाइड करना ज़रूरी होगा हर कैंडिडेट्स के लिए, जिसमें O M R based question होंगे। तो ये कंपलसरी है, इसका कोई मार्क्स नहीं कम काउंट किया जाएगा, पर ये ज़रूरी है, इसमें आपको ट्वेंटी मार्क्स लाना ज़रूरी है। यहाँ देखिए इसके दिए गए हैं सिलेबस है, तो यहाँ दिया गया है subject part A Tamil Nadu eligibility test, number of question दिया है थर्टी क्वेश्चन रहेंगे, थर्टी मिनट्स रहेंगे और फिफ्टी मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, आपको ट्वेंटी मार्क्स लाना इसमें ज़रूरी रहेगा। और इसके अलावा इसमें जो आपका पार्ट बी मेन सब्जेक्ट जो भी आपका होगा, तो ये मेन सब्जेक्ट है, ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे और ओ एम आर बेस्ड ये भी होंगे, जिसमें आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे और डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे, यानी कि पर क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का होगा और थ्री आवर्स का टाइम ड्यूरेशन मिलेगा इसमें। और इसमें भी आपको इसमें कैटेगरी वाइज थोड़ी डिफरेंस है कि जो क्वालिफाइंग मार्क्स लाना ज़रूरी होगा, तो फोर्टी फाइव परसेंट मार्क लाना B C, B C M, M B C, D N C, S C, S C A, S T category के लिए है, जनरल कैटेगरी के लिए आपके सिक्सटी मार्क्स लाना ज़रूरी है। और इसके अलावा इसमें जो आपके पेपर होंगे तो उसकी जो लैंग्वेज होगी फ्रेंड्स, तो इसमें जो जैसे कि इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, साइंस है, सोशल साइंस है, इनकी तमिल और इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में होगी और इंग्लिश केवल इंग्लिश में होगी। और जो ये लैंग्वेज वाले हैं तो ये लैंग्वेज में होंगे और लैंग्वेज के अलावा इसमें आपके जो ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे, तमिल में नहीं होंगे। और जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होगा आपके वो जो फाइनल मार्क्स बनेगा फ्रेंड्स, तो इसमें आपके फोर्टी परसेंट लाना ज़रूरी होगा फाइनल में। और जो अदर कैटेगरी हैं तो उनको टेन परसेंट के इसमें रिलैक्सेशन है, थर्टी परसेंट है। और स्कीम आप जो सिलेक्शन होगा तो आपको जो तमिल लैंग्वेज है उसकी एलिजिबिलिटी टेस्ट को क्वालिफाइड करना होगा, फिर रिटन एग्जामिनेशन जो होगा आपके सेकेंड पेपर का, फिर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन, तीनों का ही नंबर ऐड किया जाएगा। और जो रिटन एग्जामिनेशन होगा तो इसकी एग्जामिनेशन रिजल्ट के बारे में जो दिया गया है, तो पहले आपका टेंटेटिव आंसर किया आएगा, फिर उसमें ऑब्जेक्शन करने का आपको टाइम भी दिया जाएगा, आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं किसी भी इनकरेक्ट आंसर के लिए। फिर फाइनल आंसर की आएगी, फिर पब्लिकेशन ऑफ एग्जामिनेशन मार्क होगा, फिर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा। और इसके अलावा इसमें कुछ अदर इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो इसको देख लेना। यहाँ प्रोविजनल सिलेक्शन के बारे में दिया गया है, इसको भी चेक कर लेना आप। तो आप इसको डाउनलोड करके अच्छे से रीड कर लेना फ्रेंड्स। इसमें प्रेजेंटेशन दिया गया है, इसको भी देख लेना। और ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो फ्रेंड्स ये थर्टी नाइन पेज का है, आप इसको अच्छे से रीड कर लेना। और फ्रेंड्स इसमें इतनी ही इन्फॉर्मेशन रही, फिर मिलेंगे आपसे न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। Thank you.